तो यार जैसे सबको पता है कि जो हमारा डब्ल्यू ई सी है भाई वो ख़त्म हो चुका है एंड वहाँ पे जो हमारी TEAM ELITE है भाई वो टॉप थ्री के अंदर आई है एंड वहाँ पे जो हमारा रोल गेमिंग ई स्पोर्ट्स है फर्स्ट पोजीशन पे आई है। लेकिन सीन कुछ ऐसा हुआ है कि जो हमारे टीजी के माफिया भाई उन्होंने मतलब TEAM ELITE को कहीं ना कहीं मतलब काइंड ऑफ पोक कर दिया था। उन्होंने मतलब अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पे TEAM ELITE को पोक कर दिया था। तो इसके बाद जो JONTY GAMING थे मतलब हमने यूट्यूब चैनल लाइव स्ट्रीम कर रहे थे एंड वहाँ पर उन्होंने मतलब बहुत लंबा रिप्लाई दिया। तो उन्होंने क्या क्या रिप्लाई दिया आपको दिखाता हूँ।
बचना है, कब जोन के बाहर रहना है, कब हमारे दो बंदे मर गए हैं तो उन दोनों को, बाकी दो को कैसे पॉइंट निकालने हैं, वो सब टीजी ने पूरा किया। ये मानते हो कि नहीं मानते हो? ये मानते हो कि नहीं मानते हो? ये बात थी, ठीक है, ये बात थी। ओजी की बात करूं तो कल का दिन जब थोड़ा क्लैश लैंडिंग हुआ तो पहले तो वो क्लैश लैंडिंग अनएक्सपेक्टेड थी। देखो इसमें ओजी की भी गलती नहीं है, ओजी की भी गलती नहीं है गाइस, मैं देखो सिंपल बोलता हूँ, इसमें ओजी की भी गलती नहीं है, क्योंकि कल वाली जो क्लैश लैंडिंग थी वो अनएक्सपेक्टेड थी, क्योंकि उनको भी नहीं पता था कि कोई, अ, जो पाकिस्तान की टीम है वो आके क्लैश लैंडिंग लेगी। चलो मैं मानता हूँ हॉट शॉट कहीं ना कहीं आ सकती थी, लेकिन, अ, एलएस का इतना, क्योंकि सोच इतना तो सोचा भी नहीं था कि भाई ऐसे क्लैश लैंडिंग हो सकती है, ठीक है। सो इतना कुछ नहीं है। एंड काउंसिल हॉल पे भी लड़ाई हुई, सो इतना माफिया ने एलीट को डिसरिस्पेक्ट किया। अरे यार यार फिर, अ, वही है, अगर कुछ बोल देंगे तो फिर दिक्कत हो जाती है, उनके बड़ों का कॉल आ जाता है, तो इसलिए मैं नहीं बोलना चाहता कुछ भी, इसलिए भाई मैं कुछ नहीं कहना चाहता, मैं कुछ नहीं कहना चाहता, क्योंकि हार जीत चलती रहती है। अगर आज तुम जीते तो कल हम जीतेंगे, ये चलता रहता है। तो सबको लव you, इतना, इतना कुछ सोचने का ही नहीं यार गाइस, इतना कुछ सोचने का ही। अब इतना भी नहीं है, इतना भी नहीं है कि नीचे कि बारहवें पे ही आए हैं, बारहवें पे नहीं आए, टॉप थ्री में आए, अच्छा है गेम, क्या दिक्कत है। टॉप थ्री आए ना, टॉप थ्री आए ना बस। बाकी थोड़ा डरते हो क्या? अरे नहीं, तुम्हें पता है मैं कर देता हूँ, मैं, मैं मुंह पे बोल देता हूँ, मेरे बस, मेरे, मेरे अंदर अगर मेरे को मेरी और रोकेगी भी ना कि तू रुक जा मत बोल, तो भी नहीं रुकूंगा मैं। बट मैं जब फटता हूँ तो गंदा फट जाता हूँ, इसलिए मैं नहीं बोलना चाहता हूँ। मैं बोलता हूँ नहीं रहने दो, मैं बोलता हूँ लव you bro, मेरे को ऐसे ही रहने दो। मेरे, मेरे बस की नहीं है कि मैं वो दिखावटी रहूँ कि भाई, but good e sport good, मेरा कैमरा गुड और सब कुछ गुड। तो कॉन्ग्रेचुलेशन टोटल गेमिंग क्योंकि जीती है। बाकी देखो ओजी और टीजी, ओजी और टीजी, माफिया और किलर। देखो इधर से किलर गालियां बकता है, उधर से माफिया हरकतें करता है। तो ये जब दोनों, अब इन दोनों की एज भी थोड़ी छोटी है, तो इन दोनों में ठक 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 होता रहता है। तो इन दोनों को नज़रअंदाज करते हुए बाकी के प्लेयर्स और बाकी के प्लेयर्स को दोस्ती करने का करते हैं, तो ये सब चलता रहता है। इतना ठीक है, इतना नहीं सोचनी। और गाइस जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक करो, नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि अगर सब्सक्राइब करोगे तभी आप चैट कर पाओगे, जैसे बाकी सब कर रहे हैं। जॉन्टा भाई टूर्नामेंट इंटरेस्टेड हूँ, प्लीज हेल्प ब्रो। धीरे धीरे लाइव पे सब कुछ होगा, तुम्हें टूर्नामेंट कैसे खेलना है, ज्वाइन करना है, क्योंकि गाइस देखो कई बार मुझे ऐसा लगता है कि मुझसे ज़्यादा बेइज्जती भी कोई नहीं करता है अगर मैं करने पे आता हूँ तो, बट मैं नहीं करता हूँ यार, कोई फ़ायदा नहीं है। दो टीमों के बीच में लड़ाई है, उनको सोलो सोर्ट करने दो, है ना। बट सही है, कोई बात नहीं। ओजी ओजी प्रैक्टिस करेगी जहाँ पर क्लैश लैंडिंग, मेरे को मेरे को जहाँ तक लगा ना भाई, देखो मैं झूठ नहीं बोलूंगा, बट मेरे को जहाँ लगा फर्क, मैं फर्क सिर्फ इतना बोलना चाहता हूं कि ओजी क्लैश लैंडिंग में माइनस में चलती है, ओजी क्लैश लैंडिंग में एकदम माइनस। चाहे देखो अभी चाहे अपनी टीम है, बट जो फैक्ट है वो फैक्ट है गाइस। देखो चाहे अपनी टीम है, बट जो फैक्ट है फैक्ट है गाइस। जल्दी से 2000 लाइक कंप्लीट करेंगे, जिसने लाइक नहीं किया लाइक करो यार। फैक्ट फैक्ट होता है देखो, चाहे कुछ भी है, बट ओजी क्लैश लैंडिंग में एकदम गू है, गू गू वो मतलब माइनस। क्लैश लैंडिंग होगी तो वो 99% है कि पिटेगी, क्लैश लैंडिंग में 99% इलीट पिटेगी, ये गारंटी है। और वो दिखा भी, क्योंकि एलएस जब जब आई, एलएस जब जब आई तो बेटी, और वहां पे भी बेटी काउंसिल हॉल में, जबकि जब टोटल गेमिंग की क्लैश लैंडिंग हुई, पहली बात तो वो समझ गई कि अभी हम टॉप पे है तो अभी अपन को थोड़ा साइड में उतरने का है या फिर अपन को थोड़ा जोन के बाहर खेलने का है, तो उन्होंने वही खेला गेम। तो ये तुमने भाई तुमने नोटिस किया होगा, है ना। तो टीजी ने वहां दिमाग लगाया, ओजी का थोड़ा सा वहां हल्का हुआ। मैं, मैं ये नहीं बोलूंगा कि आ, वो आके मारी, लेकिन अगर अनएक्सपेक्टेड था यार, पता नहीं क्यों, बट एल एस से अनएक्सपेक्टेड था कि वो आई मारी, पर मारा ये कोई वो दिक्कत नहीं है, बट हम उसके लिए प्रिपेयर ही नहीं थे सही में। हमको ऐसा लगा था कि कोई आके शायद ना मारे, कोई आके नहीं मारेगी काउंसिल हॉल या इस पर, क्योंकि ड्रॉपिंग पॉइंट पहले से सबके होते हैं। हाँ एट द एंड तो कोई भी मारेगा, जो टॉप पे चल रहा होगा उसको कोई भी मारेगा, लेकिन तब एक्सपेक्टेड नहीं था कि एल एस आके ऐसे काउंसिल हॉल में या फाइट वाइट लेगी, तो वहाँ पर हमें दिक्कत हुई। पर कोई बात नहीं, अगला जब आएगा डब्ल्यू ई सी या फिर अगला जब कोई टूर्नामेंट आएगा तो पहले से प्रिपेयर रहेंगे, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना। सो अरे खुशियां मनाओ बे, टॉप थ्री आए हैं बे, खुशियां मनाना चाहिए। पागल हमेशा ही चैंपियन बन जाएंगे तो हार का स्वाद खत्म हो जाएगा, समझ रहे हो। हार का स्वाद भी लेना चाहिए कभी कभी, तभी चैंपियन बनने का मजा आता है। अरे यार हार का स्वाद भी चखना चाहिए यार, हार का स्वाद मतलब हार तो नहीं बट चैंपियन के नीचे भी कभी रह के देखना चाहिए कि कैसा होता है माहौल। वैसे तो हम बहुत रहे हैं बट देखो <laughs> second third second third second third कर कर करके फिर एकदम से फर्स्ट, फिर उस दिन खुशियां ही खुशियां। सो इसलिए ये सब चलता रहता है। अब एफ एफ पी एल है, देखो जो गया गया, जो मतलब था टूर्नामेंट वो चला गया। अभी अपन किस पे ध्यान देते हैं, एफ एफ पी एल पे। अभी अपन ना एफ एफ पी एल पे ध्यान देते हैं। तुम्हें जितना जितना लगता है, मर्सी भाई पहले आप लिखो कितना लगता है।
ठीक है मैं लिखता हूँ।
तो मर्सी भाई ने बोला।